हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे नंबर लाइन के बारे में। बच्चों, नंबर लाइन क्या होती है? एक ऐसी लाइन जिस पर कि ज़ीरो से नाइन तक के नंबर इक्वल डिस्टेंस पर मार्क होते हैं, बराबर बराबर दूरी होती है नंबर्स के बीच में, उसे हम नंबर लाइन कहते हैं। और ये लेफ़्ट से राइट की तरफ बढ़ती है। तो नंबर लाइन किसी भी नंबर से स्टार्ट हो सकती है, जैसे टेन, इलेवन, ट्वेल्व इस तरह से। अब हम इससे जुड़ी हुई एक्सरसाइज करते हैं। यहाँ पर बच्चों हमें नंबर्स लिखने हैं हर एक मार्क पर नंबर लाइन में, जैसे zero one two three four five six seven eight nine इस तरह। ट्वेंटी के बाद twenty one, twenty two, twenty three, इसी तरह से ट्वेंटी फोर लिखा हुआ है तो twenty five, twenty six, twenty seven, twenty. इस तरह से बच्चों बाकी की नंबर लाइंस को भी आप इजीली कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद बच्चों लार्जेस्ट वन डिजिट नंबर कौन सी होती है? नाइन होती है। और यदि हम उसमें एक और ऐड कर देते हैं तो ये टू डिजिट का नंबर मिल जाता है टेन, जो कि टू डिजिट का सबसे स्मॉल नंबर है, स्मॉलेस्ट नंबर है। और टू डिजिट का लार्जेस्ट नंबर कौन सा है? Ninety nine. अगर हम इसमें वन ऐड कर दें तो हंड्रेड हो जाएगा। हंड्रेड थ्री डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर है एंड थ्री डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर क्या है? Triple nine. इसी तरह से लार्जेस्ट फोर डिजिट नंबर है nine thousand nine hundred ninety nine और वन लाख जो है वो टेन थाउजेंड जो है वो स्मॉलेस्ट फाइव डिजिट नंबर है। तो इस तरह से बच्चों हम किसी भी डिजिट का स्मॉलेस्ट और ग्रेटेस्ट डिजिट नंबर निकाल सकते हैं। तो बच्चों हमेशा ध्यान रखो फाइव डिजिट नंबर में पांच प्लेस होते हैं, वंस की, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड और फिर उसके बाद टेन थाउजेंड की प्लेस होती है। तो इस नंबर को हम किस तरह से लिख सकते हैं, जैसे ये नंबर है सिक्सटीन टू फोर वन, तो हम लिखेंगे sixteen thousand two hundred forty one. अब जैसे नेक्स्ट नंबर है ये, तो हम इसको क्या लिखेंगे, ट्वेल्व थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एट्टी। इस तरह से हम स्पेलिंग में लिख सकते हैं। नेक्स्ट नंबर लिखेंगे sixty eight thousand four hundred fifty eight. इसी तरह से बाकी के नंबर को भी आप लिख सकते हैं। इसके बाद बच्चों हम पढ़ेंगे what comes before, कि किसके जो नंबर दिया हुआ है उससे पहले क्या आता है। जैसे टू है, टू से पहले क्या आएगा वन, फोर से पहले थ्री, सेवन से पहले सिक्स, थ्री से पहले टू, seven, five. इस तरह से बच्चों ये आप आ, इसी तरह से टू डिजिट के में भी फिफ्टी एट से पहले फिफ्टी सेवन, सिक्सटी टू से पहले sixty one, seventy three, two one four से पहले two one three, three five seven. बच्चों जो लास्ट वंस की प्लेस का नंबर होता है उससे पहला नंबर हमें लिखना होता है। जैसे फोर से पहले थ्री, इसी तरह से एट से पहले सेवन, फोर से पहले थ्री, इस तरह से हम नंबर लिखते हैं बिफोर नंबर। इसी तरह से ये फोर डिजिट के नंबर में लिखेंगे one zero two four, two three three four. इस तरह से हम बिफोर नंबर लिखते हैं। इसके बाद हम लिखेंगे what comes after, कि दिए गए नंबर के बाद क्या आता है। जैसे टू है तो टू के बाद क्या आता है बच्चों? थ्री, सेवन के बाद एट, एट के बाद नाइन, एटीन के बाद nineteen, twenty seven, thirty six. तो इस तरह से ये हम आफ्टर नंबर लिख सकते हैं। इसके बाद बच्चों what comes between, बीच में क्या आएगा दो नंबर के। जैसे टू और फोर के बीच में क्या थ्री, फाइव और सेवन के बीच में सिक्स, एट और टेन के बीच में nine, nineteen, twenty, twenty one, twenty six के बाद twenty seven, thirty eight, thirty nine, forty. इसी तरह से बच्चों बाकी के नंबर में भी आप बिटवीन नंबर लिख सकते हैं। इसके बाद है सर्कल द बिगेस्ट नंबर. बच्चों जो नंबर दिए गए हैं उसमें जो सबसे बड़ा नंबर है उसको आपको सर्कल करना है। जैसे टू, थ्री और वन में थ्री सबसे बड़ा है, थ्री, फाइव, सिक्स में सिक्स सबसे बड़ा है तो सिक्स को सर्कल करेंगे। इसी तरह ट्वेल्व, फोर्टीन, सेवन में सेवनटीन बड़ा है, इसमें ट्वेंटी एट बड़ा है, इसमें नाइनटीन बड़ा है। तो इसी तरह से बच्चों आप बाकी के नंबर में भी बिगेस्ट नंबर को सर्कल कर सकते हैं। नेक्स्ट पेज पे हमें स्मॉलेस्ट नंबर को सर्कल करना है। दिए गए नंबर में जो सबसे छोटा नंबर है उसको मार्क करना है। जैसे कि थ्री फोर टू में स्मॉलेस्ट नंबर क्या है टू, तो इसको मार्क करना है। इसी तरह फोर सिक्स सेवन में स्मॉलेस्ट नंबर है फोर, फोर। इसी तरह थर्टीन, फोर्टीन, सिक्सटीन। तो सबसे छोटे नंबर को मार्क करना है। इसके बाद बच्चों कंपेयरिंग नंबर, कंपेयरिंग नंबर में क्या करेंगे हम नंबर के बीच में तुलना करेंगे कि कौन सा नंबर बड़ा है कौन सा छोटा है। तो बच्चों ब्रॉडर साइड मतलब जो ये निशान होता है इसमें जो चौड़ी साइड होती है, खुले हुआ माउथ रहता है, वो बड़ा का निशान होता है और जो नोक होती है उसमें छोटे का। जैसे कि five balls more than two balls, पांच बॉल ज़्यादा होती हैं दो बॉल से, तो फाइव की तरफ हमारा ऐसा निशान रहेगा, five is greater than two. इसी तरह से four banana is greater than one, three is greater than one, Six is greater than one, six is greater than two. इस तरह से हमें इनको मार्क करना है। अब इसके बाद होता है बच्चों लेस देन। लेस देन मतलब कम का निशान, तो जिधर नोक रहती है इस निशान, इसको लेस देन बोलते हैं। जो नंबर छोटा होता है उसकी तरफ हम ये नोक वाला निशान बनाते हैं। जैसे कि फोर और वन में वन लेस है तो वन की तरफ ही हमने नोक वाला निशान बनाया। इसी तरह से one is less than three, two is less than three, इसके बाद यहाँ पर one two five, two is less than five, three is less than four. इस तरह से हम इनको मार्क कर सकते हैं। इसके बाद बच्चों हमें ग्रेटर देन और लेसर देन का मार्क करना है कि दो नंबर में कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा। तो जैसे ट्वेल्व और ट्वेंटी वन में ट्वेल्व छोटा है तो छोटे की तरफ नोक रहेगी। इसमें नाइन्टी नाइन और वन हंड्रेड वन में नाइन्टी नाइन की तरफ नोक रहेगी। टू हंड्रेड सेवनटीन छोटा है टू सेवेंटी वन से और थ्री हंड्रेड सेवन छोटा है थ्री सेवेंटी सेवन से। ट्वेंटी टू छोटा है ट्वेंटी फोर से, ये छोटा है, छोटा है और ये छोटा है। तो इस तरह से बच्चों सभी नंबर्स को हम बीच में कंपेयर कर सकते हैं। इसके बाद हम पढ़ेंगे असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग मतलब बच्चों छोटे से बड़ा और डिसेंडिंग मतलब बड़े से छोटा। स्मॉलर नंबर से बिगर नंबर की तरफ जाते हैं तो उसे असेंडिंग ऑर्डर बोलते हैं और बड़े नंबर से छोटे की तरफ आते हैं तो उसको डिक्रीजिंग ऑर्डर बोलते हैं, मतलब ऊपर से नीचे आना। तो इस तरह से बच्चों इससे जुड़ी हुई एक्सरसाइज करते हैं। यहाँ पर हमें कुछ नंबर्स दिए गए हैं जिनको हमें असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, यानी कि स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट, पहले सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर सबसे बड़ा। तो यहाँ पर जो नंबर दिए गए हैं पहली लाइन में, इसमें सबसे छोटा नंबर कौन सा है बच्चों? ग्यारह, इलेवन, फिर फिफ्टीन, फिर सेवनटीन, फिर नाइनटीन। इसी तरह से नेक्स्ट में twenty, twenty six, twenty seven और थर्टी थ्री। तो इस तरह से हम नंबर को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर सकते हैं। इसके बाद बच्चों डिसेंडिंग ऑर्डर में, मतलब बिगेस्ट टू लोएस्ट, सबसे बड़ा फिर उससे छोटा, उससे छोटा, सबसे छोटा, बिगेस्ट टू स्मॉलेस्ट। तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है पहली लाइन में? एटीन, फिर इसके बाद सेवनटीन, फिर ट्वेल्व, फिर टेन। इसी तरह से नेक्स्ट लाइन में ninety three, नाइन्टी थ्री के बाद एट्टी सेवन, फिर सेवेंटी एट, फिर सेवेंटी सिक्स। तो इस तरह से बच्चों हम नंबर्स को असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में भी अरेंज कर सकते हैं। तो इसमें बच्चों हमने किन किन चीज़ों का रिवीजन पढ़ा? हमने वर्ड काउंटिंग सीखी, उसके बाद टेंस वंस का रिवीजन किया, असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर का, लेस देन ग्रेटर देन का भी रिवीजन किया। तो I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.